नमस्कार, apkaakhbar पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। आज रविवार है तो रविवार विशेष का दिन है। मैंने पिछले दिनों कुछ समय पहले एक वीडियो बनाया था मनमोहन सिंह के बारे में कि किस तरह से भारतीय अर्थव्यवस्था को उन्होंने पहले नष्ट किया, फिर उसको सुधारने की कोशिश पीवी नरसिम्हा राव के मातहत जब वो वित्त मंत्री बने तो कोशिश की। आज मैं बताऊंगा कि किस तरह से मनमोहन सिंह और उनकी सरकार ने 2004 से 2014 तक जो यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस की सरकार थी congress के नेतृत्व में, उसने देश की सुरक्षा को खतरे में डालने का काम किया। मनमोहन सिंह के राज में हमारी जो विदेशी खुफिया एजेंसी है, यानी एक्सटर्नल इंटेलिजेंस एजेंसी है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग रॉ, उसको किस तरह से डिमोरलाइज किया गया, किस तरह से उसको एक तरह से कुचल दिया गया, उ-, उसकी जो क्षमता थी वो भी ख़त्म कर दी गई बढ़ाने की बजाय। रॉ को सरकार से न तो कोई पॉलिटिकल सपोर्ट मिला, न लॉजिस्टिक्स का, और न ही दूसरे उसको साजो सामान के लिए पैसा मिला। तो रॉ के डेवलपमेंट पर रॉ को मजबूत करने के लिए कुछ नहीं किया गया। और ये ऐसा दौर था जब दुनिया भर में भारत की सुरक्षा के लिए तमाम खतरे थे। दुनिया भर में और, और अमेरिका जैसा देश, और अम-, अमेरिका ही नहीं, यूरोप भी, यूरोप और अमेरिका जैसे देश भारत के आतंकवादियों को डिसिडेंट मानते थे और अपने आतंकवादियों को आतंकी। गुड टेररिस्ट बैड टेररिस्ट का सब, वो दौर चल रहा था। भारत के सुरक्षा के जो सरोकार थे उससे इन अमेरिका और यूरोप के देशों को, को कोई मतलब नहीं था, उस, उससे उन, उसकी उनको कोई चिंता नहीं थी। भारत अपनी सुरक्षा के लिए अकेला था और ऐसे में अगर सरकार ही साथ न दे, जिसका काम है कि आ-, आपकी जो, आपका जो खुफिया तंत्र है उसको जितना मजबूत कर सके उतना मजबूत करें, अगर वो काम सरकार न करे बल्कि डिमोरलाइज करे, हतोत्साहित करे, तो आप सोचिए क्या हो सकता है। वही हुआ जो 2004 से 2014 के बीच में हुआ, यानी देश के बड़े श-, शहरों में लगातार बम विस्फोट, आतंकी हमले। उसका सिलसिला रुका नहीं, उसका सिलसिला रोका narendramodi ने आने के बाद। अभी ब्रिटिश न्यूज़ एजेंसी है रॉयटर, उसकी एक रिपोर्ट छपी है।
उसमें ये ये कहा गया है कि 2014 से अब तक पिछले साढ़े नौ साल में भारत की खुफिया एजेंसी की ताकत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है मोदी राज में। और इसका इसका एक ही कारण है, एक ही वजह है प्रधानमंत्री narendramodi का रिजॉल्व कि हमको अपने खुफिया तंत्र को सशक्त बनाना है, मजबूत बनाना है। दुनिया भर में कहीं भी साजिश हो रही हो भारत के खिलाफ, उसकी हमें जानकारी होनी चाहिए। तो अभी जो आप, आपने खबरें सुनी कनाडा में, यूके में, पाकिस्तान में जो जो टेररिस्ट मारे गए हैं, खालिस्तानी टेररिस्ट मारे गए हैं, उसके अलावा जो इस्लामी आतंकवादी मारे गए हैं पाकिस्तान में, उनकी खबरें पढ़ी होंगी। तो ये अब अब भारत सरकार ने इस बात से इनकार किया है कि उसकी उसकी किसी एजेंसी के एजेंट का कोई इसमें हाथ है, लेकिन पूरी दुनिया को ये पता चल चुका है कि भारत की क्षमता, भारत की खुफिया एजेंसियों की क्षमता इस बात में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है कि वो टारगेटेड किलिंग कर सकें। अब वो करते हैं नहीं करते हैं वो अलग बात है। इस रिपोर्ट के लिए जिन पत्रकारों ने रॉ के ऑफिसर्स से बात की, कुछ सर्विंग ऑफिसर्स से, कुछ रिटायर्ड ऑफिसर्स से, उन सबने ये कहा कि रॉ जो है टारगेटेड किलिंग नहीं करता, ये उसका मैंडेट नहीं है। लेकिन आप उनसे यही बोलने की अपेक्षा कर सकते हैं। अमेरिका पहले टारगेटेड किलिंग का समर्थक था, फिर एक समय आया वो इसका विरोधी हो गया। इजराइल इस इस मामले में सबसे आगे है, उस अमेरिका को उस पर भी एतराज़ था कि इजराइल जिस तरह से अपने विरोधियों को, अप, अपने दुश्मनों को दुनिया भर में खोज खोज कर मारता है, वो ठीक नहीं है। लेकिन 9/11 ने सब कुछ बदल दिया। उसके बाद अमेरिका टारगेटेड किलिंग के खिलाफ बोलना, वहाँ के इंटेलेक्चुअल्स ने, जो सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स हैं, उन्होंने लिखना बंद कर दिया। तो अब टारगेटेड किलिंग जो है वो एक तरह से एक्सेप्टेड नॉर्म बन गया है और भारत की इस क्षमता से पूरी दुनिया वाकिफ है। पाकिस्तान का प्रधानमंत्री अगर ये बोलता है खुलेआम कि भारत ग्लोबल टारगेट किलिंग में सबसे आगे है, तो आप समझ लीजिए डर कहाँ तक पहुँच गया है और हमारी क्षमता कहाँ तक पहुँच गई है। Manmohansingh ने क्या किया, या बल्कि कहें मनमोहन सिंह को क्या करना चाहिए था? उनको करना चाहिए था कि वो इस बात की कोशिश करें कि हमारी खुफिया एजेंसी इतनी सक्षम हो कि भारत के खिलाफ क्या षड्यंत्र रचा जा रहा है उसकी जानकारी मिले, उसकी सूचना हमें पहले से मिले। लेकिन भारत के साथ उल्टा ही हुआ। 2004 जून में ही भारत के की खुफिया एजेंसी रॉ के जॉइंट सेक्रेटरी, बहुत सीनियर ऑफिसर होता है, जॉइंट सेक्रेटरी रविंदर सिंह देश को धोखा देकर अमेरिका से जाके मिल गए, यानी सीआईए से मिल गए।
और वो यहाँ से देश से नकली आइडेंटिटी के, फर्जी आइडेंटिटी के आधार पर नेपाल गए, नेपाल से जो है वो अमेरिका भाग गया। लेकिन बात ये नहीं कि वो नकली आइडेंटिटी उस बनाने में कामयाब रहा और रॉ को धता बताकर, एजेंसियों को धता बताकर नेपाल पहुंचा, नेपाल से अमेरिका चला गया। असली बात यह है कि नेपाल में जो रॉ की लोकल यूनिट है उसको इस सब की जानकारी थी कि वो नकली आइडेंटिटी के साथ आया है और वो भाग रहा है, अमेरिका से मिल चुका है। ये सब जानकारी होने के बावजूद उस यूनिट ने कुछ नहीं किया और उस यूनिट के खिलाफ मनमोहन सिंह की सरकार ने कुछ नहीं किया। मामला यहीं तक नहीं रहा, एक दूसरा विस्फोट हुआ। पता चला कि भारत की जो साइबर सिक्योरिटी की टीम है उसमें से कई लोग खुफिया जानकारियां सीआईए को दे रहे हैं, अमेरिका को दे रहे हैं। अब आप समझ सकते हैं कि किसी देश के लिए आंतरिक सुरक्षा और बाह्य सुरक्षा के लिए भी ये कितना बड़ा खतरा हो सकता है। जब उसके अपने लोग भेदिया बन जाएं, जब अपने लोग मोल बन जाएं दूसरी एजेंसियों, दूसरे देश की एजेंसियों के। ये स्थिति चल रही थी और मनमोहन सिंह सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी थी। उसकी कुछ करने की न तो क्षमता थी, न हिम्मत थी, न समझ थी। इस ये इस इन सब मामलों में कुछ करने के लिए पॉलिटिक, पॉलिटिकल विल की ज़रूरत होती है, जो मनमोहन सिंह में तो कतई नहीं थी। तो मनमोहन सिंह ने देश को कई तरह से बर्बाद किया। 2004 और 2014 ये जो 10 साल का समय था, देश के लिए सबसे बुरा समय था। मेरा मानना है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अगर सबसे बुरा दौर कोई रहा तो 2004 से 2014 का। इन दोनों घटनाओं के बाद मनमोहन सिंह से जो अपेक्षा थी वो करना तो दूर, उन्होंने रॉ की कुछ गतिविधियों पर रोक लगा दी। रॉ को कोई लॉजिस्टिकल सपोर्ट देने से मना कर दिया, रॉ में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं किया। इसका नतीजा ये हुआ कि एजेंसी के जो अधिकारी थे, जो सक्षम थे, जो जो योग्य अधिकारी थे, उनका मनोबल टूट गया। कई लोगों ने नौकरी छोड़ दी, रॉ छोड़कर चले गए। और कोढ़ में खाज ये और स्थिति को बुरा करने के लिए मनमोहन सिंह की सरकार ने फैसला लिया कि दूसरी सर्विसेज से रॉ में लोग आ सकते हैं, अब भी आते हैं, पहले भी आते थे, परमानेंट बेसिस पर उनकी पोस्टिंग हो सकती है। उसका नतीजा क्या हुआ? रॉ में ऐसे लोगों की बाढ़ आ गई जो फॉरेन प्लम पोस्टिंग के लिए रॉ में आने को तैयार हो गए, जिनमें जिनमें इस रिपोर्ट के मुताबिक इनमें इंटेलिजेंस का काम करने का कोई एप्टीट्यूड नहीं था। उसका नतीजा ये हुआ कि दूसरी खुफिया, मतलब दूसरे देशों की खुफिया एजेंसी की पकड़ में ये जल्दी आ जाते थे, उनके जाल में जल्दी फंस जाते थे और इस सब का नतीजा देश भुगत रहा था। एक के बाद एक लगातार जो है बड़े शहरों में बम धमाके हो रहे थे।
और बम धमाके बिल्कुल आम बात हो गई थी। लोगों को आश्चर्य होना भी बंद हो गया था। अगर कहीं बम विस्फोट की खबर आ जाए तो ये ये चौंकाती नहीं थी। 2014, 26 मई 2014 और आज मैं जब आपसे बात कर रहा हूँ तो रविवार है 2023 का 8 तारीख। आप समझिए कि अभी तक किसी भी बड़े शहर में एक भी बम धमाका नहीं हुआ। कैसे? क्या आतंकवादियों का मन बदल गया, या आतंकवादियों ने कुछ और काम करना शुरू कर दिया, या भारत को उन्होंने छोड़ दिया, उन्होंने कहा कि भारत में नहीं जाते हैं और दूसरे देशों में जाते हैं। ये हमारी खुफिया एजेंसियों की कामयाबी है कि किसी भी हमले को होने से पहले नाकाम कर दिया, उसकी सूचना पहले मिल गई, जिसको कहते हैं एक्शनेबल इंटेलिजेंस, वो मिलने लगा। किसी भी देश की खुफिया एजेंसी की सबसे बड़ी कामयाबी जो होती है वो होती है एक्शनेबल इंटेलिजेंस, कि ऐसा इंटेलिजेंस, ऐसी खुफिया जानकारी मिले जिसके आधार पर आप कदम उठा सकें, काम कर सकें। और आपको अच्छी तरह से याद होगा 2008 में काबुल में भारतीय दूतावास पर हमला हुआ। इससे पहले और कई हमले हो चुके थे और ये पता था भारत सरकार को भी, पूरी दुनिया को पता चल गया था कि ये आईएसआई ने कराया। इसके बावजूद मनमोहन सिंह की हिम्मत नहीं हुई रॉ को पॉलिटिकल सपोर्ट देने की, रॉ की ताकत बढ़ाने की। पॉलिटिकल सपोर्ट का क्या मतलब? पॉलिटिकल सपोर्ट का मतलब होता है कि आपकी एजेंसी अगर कोई कोवर्ट ऑपरेशन या इस तरह का कोई ऑपरेशन जिस जो इसको रोकने के लिए या इसका बदला लेने के लिए करे तो आप उसके समर्थन में साथ खड़े हों। मनमोहन सिंह कमज़ोर आदमी, रीढ़ विहीन आदमी, उन्होंने ऐसा करने की वो हिम्मत ही नहीं जुटा पाए। 2010 में उन्होंने शिवशंकर मेनन को नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र बना दिया। वो उनसे पहले जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे मनमोहन सिंह के, एम के नारायणन, उनसे भी पिलपिले निकले, उनसे भी कमज़ोर निकले। तो रॉ की स्थिति दिन पर दिन खराब होती गई और मनमोहन सिंह के निकम्मेपन की, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि इस एक मुद्दे पर मनमोहन सिंह के खिलाफ राष्ट्रद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए। 2008 26/11 आपको याद होगा, मुंबई पर हमला हुआ। मुंबई में कई होटलों पर हमले की आईएसआई की योजना है, साजिश है, इसकी पुख्ता जानकारी हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज के पास थी। इसके बावजूद मनमोहन सिंह की सरकार ने कोई प्रोएक्टिव कदम नहीं उठाया। 26/11 को होने दिया। अब ये मैं नहीं कह रहा हूं कि उन्होंने जानबूझकर होने दिया, लेकिन अगर आपके पास जानकारी हो कि ऐसा हमला होने वाला है और आप कोई कदम ना उठाएं तो इसके अलावा और क्या निष्कर्ष निकाला जाए, क्या कहा जाए।
सवाल यह है कि मनमोहन सिंह से और उनकी सरकार से आखिर ये तो पूछा जाना चाहिए कि जब आपके पास एक्शनेबल इंटेलिजेंस था तो आपने एक्शन क्यों नहीं लिया, आपने उसको रोकने के लिए कदम क्यों नहीं उठाया? और उस समय की खबरें अगर आपने पढ़ी हो तो आपको याद ही होगा कि हमला होने के बाद भी क्या हुआ कि एनएसजी की टीम कई घंटे देर से पहुँची मुंबई। क्यों? क्योंकि हमारे गृह मंत्री उस समय शिवराज पाटिल गृह मंत्री थे, वो तैयार हो रहे थे और उनकी जिद थी कि वो उसी प्लेन में जाएँगे जिसमें एनएसजी जा रही है। एनएसजी को बंबई भेजने के लिए जहाज़ नहीं मिल रहा था। आप ये कल्पना कर सकते हैं? जो नेता आजकल चार्टर्ड फ्लाइट से चलते हैं, सुबह सुबह शाम दोपहर चार्टर्ड फ्लाइट उनको मिलने में कोई दिक्कत नहीं होती है, उस देश में देश के प्रधानमंत्री को अपनी एनएसजी की टीम मुंबई भेजने के लिए जहाज़ नहीं मिल रहा था, उसको अरेंज करने में कई घंटे लग गए। इनकॉम्पिटेंस की ये इंतहा थी। इससे ज़्यादा अयोग्य प्रधानमंत्री और कौन हो सकता है जो अपने देश की, अपने देश के लोगों की सुरक्षा न कर सके और सुरक्षा करने की स्थिति में हो, उसके उसके पास मौका हो तब भी न कर सके। मनमोहन सिंह ने किया। और देखिए, ये हमारा आपका भी दोष है। 2008 में मुंबई पर हमला हुआ और 2008 में congress पार्टी दिल्ली विधानसभा का चुनाव बड़े धूमधाम से जीत गई। अब उसके बहुत से अलग कारण थे, उसमें अभी नहीं जाऊंगा, लेकिन मनमोहन सिंह के सरकार की तुलना में अब क्या हो रहा है? मोदी के आने के बाद से रॉ को लॉजिस्टिकल सपोर्ट मिलना शुरू हुआ, इन्वेस्टमेंट, पॉलिटिकल सपोर्ट, हर तरह की मदद मिलना शुरू हुई, तो उसकी कोवर्ट ऑपरेशंस की क्षमता बढ़ गई। ये जो बॉम्ब ब्लास्ट का सिलसिला रुका है उसमें रॉ की कोवर्ट ऑपरेशंस की जो क्षमता है उसका भी बड़ा योगदान है। तो मोदी ने और अजीत कुमार डोभाल ने मिलकर इस देश की खुफिया एजेंसियों का कायाकल्प कर दिया। आज हमारे देश की खुफिया एजेंसी से दूसरे देश की एजेंसियां खौफ खाती हैं, तमाम देश खौफ खाते हैं। हमारी जो क्षमता है, हम टारगेटेड किलिंग करें या ना करें, लेकिन दुनिया भर को ये पता है कि हम में ये क्षमता है कि हम इजराइल की तरह टारगेटेड किलिंग कर सकते हैं, अपने दुश्मनों को मार सकते हैं। और पिछले आप अगर आप देखें 2020 से लगातार जिस तरह से पाकिस्तान में, कनाडा में और ब्रिटेन में जिस तरह से भारत विरोधी तत्व मारे गए हैं, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत की क्षमता क्या है। और ये ये सब कुछ हुआ, ये जो जो जस्टिन ट्रूडो ने अपने पार्लियामेंट में बोला, उससे सब पहले की बात है। जस्टिन ट्रूडो अभी तक कोई और और जस्टिन ट्रूडो ही नहीं, पाकिस्तान, कोई भी इस बात का अभी तक एक भी छोटा सा भी सबूत नहीं दे पाया है कि इसमें भारत की एजेंसियों के एजेंट्स का हाथ है। ये होती है क्षमता।
तो ये ये जो मोदी का का नारा था कि दुश्मनों को घर में घुसकर मारेंगे, तो ये ये पूरी दुनिया में ये संदेश चला गया है कि ये मोदी है, ये घर में घुसकर मारता है। और घुसकर मारता है, ये सिर्फ बोलता नहीं है, सचमुच मारता भी है। उसका नतीजा है, अब अब देखिए, केवल पॉलिटिकल विल होने से कैसे पूरी तस्वीर बदल जाती है। कैसे अगर देश का प्रधानमंत्री अपनी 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 सुरक्षा व्यवस्था के साथ, अपनी एजेंसियों के साथ खड़ा हो, उनका मनोबल बढ़ाए, तो उनका, उनके काम में, उनकी योग्यता में, उनकी क्षमता में किस तरह का गुणात्मक परिवर्तन आता है। लेकिन फिर मनमोहन सिंह की बात पर आऊँगा। मनमोहन सिंह के खिलाफ मुकदमा क्यों नहीं चलना चाहिए? देश की सुरक्षा को खतरे में डालने का। किसी और देश के प्रधानमंत्री रहे होते मनमोहन सिंह तो निश्चित रूप से मुकदमा चलता। और यहाँ जाते जाते मैं आपको देश के पूर्व प्रधानमंत्री और सबसे बड़े राजनीतिक दृष्टा मैं मानता हूँ आज़ाद भारत का, चंद्रशेखर जी की बात को याद करना बड़ा ज़रूरी है। 2004 में जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने तो चंद्रशेखर जी ने कहा था कि मनमोहन सिंह पढ़े लिखे हैं, अक्लमंद हैं, प्रधानमंत्री बने हैं, अच्छी बात है, लेकिन नॉन पॉलिटिकल लोगों को ऐसे पद देना ये अच्छा ट्रेंड नहीं है, ये अच्छा संकेत नहीं है। और congress को उन्होंने बहुत बड़ी चेतावनी दी थी जो सही साबित हो रही है, उनकी भविष्यवाणी सही साबित हो रही है। उन्होंने कहा अगर ये ट्रेंड जारी रहा, तो congress ने जारी रखा। 2004 में बनाया, 2009 में फिर मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बनाया। तो उन्होंने कहा एक दिन एक आदमी चिंगारी की तरह उठेगा और पूरे देश से congress को ख़त्म कर देगा, और वही हो रहा है। वो चिंगारी का नाम है narendramodi. narendramodi उठे और उसके बाद आप देखिए congress का पतन किस तरह से और कितनी तेज़ी से हो रहा है। और 2024 का इंतज़ार कीजिए, इस पतन की गति और तेज होने वाली है। तो 2004 से 2014 की जो मनमोहन सिंह की सरकार थी, उसने इस देश के विरोध में, इस देश के का अहित करने के लिए जो जो हो सकता था सब कुछ किया था। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।